आपको टॉप क्वालिटी फूट सीक्रिट्स में दिल की गहरायों से खुशान दिये आज हम बनाएंगे पोटेटो चीप्स पकोड़े स्टार्ट करेंगे कोना कप बेसन लिया है हमने इसे अच्छे से चान लिया है एक टी स्पून धनिये और सब्स मिर्च का पेस्ट लिया है दो सब्स मिर्च थी और थोड़ा सा धनिया एक टी स्पून लेसन और अगरक का पेस्ट है एक टी स्पून से थोड़ा सा कम है एक टी स्पून जीरा हाफ तीस्पून नमक, एक टीस्पून सुर्फ मिर्च पाउडर, एक चोथाई टीस्पून गरम मसाला पाउडर, दो चुटकी चिली फ्लैक्स, और हाफ टीस्पून साबत धनिया लिया है, हमने लित्मान स्पाइसी बेसन में डाल देंगे, बिस्मिल्लाहराह्मारी रहेम, मिक्स क लाल देंगे, ऑद्रक और लहसं का पेस्मिश, एक चमच भी डाल देंगे, ऌहीं में, पानी लेुडप य्दा, और इसे गाढ़ासा मिक्स्टरू टीयार कर लेंगे, वह रिवाजी ये ना ज्याधा गाढ़ा है और ना पकला, तीससे इसслदा तैयार कर लेना है, और इस स् नहीं ज्यादा बारीक, अब हम इस आलू को पकड़ेंगे, डिप करेंगे इसमें इस तरह से, ऑईल ले लिया है, हमने इसे गरम कर लिया है, फ्लेम को मीडियम टू लो रखा हुआ है, ये एक एक करके इसमें इस तरह से डालते जाएंगे, बेसन वाले बैटर में डिप करके, इसमें देखिए, हमने डाल दिये हैं, फ्लेम हमारी मीडियम टू लो है, जैसा के बबल से भी आपको अंदाजा हो रहा होगा, एक मिन के बाद हम इनको इस तरह से पलट देंगे, फ्रेंट देखिए, कोडे हमारे फ्राय हो चुके हैं, इस तरह से हम इनको निकाल लेंगे, फ्रेंट हमने इसमें धनिया काट कर नहीं डाला, काट कर इसलिए नहीं डाला, क्योंकि अगर हम इसे काट कर डालते, तो धनिया के पते जल जाते, इसलिए आप भी इसे पीस कर ही डालें, आईल को जाड लेंगे, और इसी तरह से हम अपने सारे पकोड़े राड़े कर लें वीडियो अच्छी रगे तो लाइक करें फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करें मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें अगली वीडियो तक के लिए मुझे दें इजाज़त अल्ला हाफिज